नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आप लोग हमारे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा जो कार्यक्रम होने वाला है 8 जनवरी से 14 जनवरी 2022 तक, तो इसका अपडेट जो है पोषण ट्रैकर ऐप पर आ चुका है। आप लोगों ने अभी तक पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट नहीं किया है तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लेना है। जैसे कि अगर आप लोगों ने अपडेट कर लिया है तो आप लोगों को इस प्रकार से तीन कैटेगरी देखने को मिल रही होगी। इन तीनों कैटेगरी के बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी दूंगा कि कैसे इस तीनों कैटेगरी में लॉगिन करना है, कौन-कौन से लोग लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम लोग इस पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कैसे करना है इसके बारे में समझ लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे प्ले स्टोर का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, आप लोगों के मोबाइल में भी प्ले स्टोर होगा तो आप लोग सिंपली प्ले स्टोर में जाइएगा और वहाँ पे लिखिएगा पोषण ट्रैकर। पोषण ट्रैकर जैसे ही लिख के सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपका अपडेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोग सिंपली इसको अपडेट कर लीजिएगा। हमने यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लिया है। अपडेट करने के बाद आप लोग जैसे ही ओपन वाले पे क्लिक करेंगे तो आपका जो इंटरफेस है कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। जैसे कि इसमें आप लोग के मन में सवाल उठ रहे होंगे कि जो 8 जनवरी से 14 जनवरी तक जो ये स्पर्धा चलने वाली है स्वस्थ बालक बालिका का, उसमें आंगनबाड़ी सेविकाओं को क्या करना होगा, पेरेंट्स एंड गार्जियंस को क्या करना होगा, एजेंसी जो रिप्रेजेंटेटिव है, संस्थाएं जो हैं वो कैसे काम करेंगी इसमें। तो अगर आप लोग के मन में ये सारे सवाल हैं कि कैसे इस पर काम किया जाएगा, कैसे क्या करना है, तो इसी के बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोगों ने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिए। और साथ ही साथ पोषण ट्रैकर ऐप से रिलेटेड जो भी आप लोग नए अपडेट पाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए, ताकि पोषण ट्रैकर ऐप की जो नई अपडेट आने वाली है और जो नई अपडेट आ चुकी है, जो तमाम तरह के सवाल आप लोग के मन में उठ रहे हैं, तो इस पोषण ट्रैकर ऐप से रिलेटेड मैं आपको सारी जानकारियाँ समय-समय पर देते रहूँगा। जैसे कि अगर आप पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लिए हैं तो यहाँ पे आंगनवाड़ी वर्कर जो हैं वो पहले से ही लॉगिन हो चुकी हैं और वो पहले से ही कार्य कर रही हैं, तो वो अपना यहाँ से लॉगिन करके अपना काम कर सकती हैं। दूसरा में दिया गया है पेरेंट्स एंड गार्जियन, तो जो लाभार्थी के पेरेंट्स गार्जियन हैं वो भी इस पोषण ट्रैकर ऐप को डाउनलोड करके वो अपना यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे पेरेंट्स एंड गार्जियन पे क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि पेरेंट्स एंड गार्जियंस के लिए यहाँ पे रजिस्टर करने के लिए मांग रहा है, तो वो अपना मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे रजिस्टर हो सकेंगे। और वो क्या करेंगे कि जो बच्चे हैं अगर वो अपने बच्चों का यहाँ पे रजिस्टर करके जो हाइट और वेट है वो डाल के सर्टिफिकेट प्राप्त करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ से अपना इस प्रकार से रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं।
और उसके बाद यहाँ पे आप लोग लास्ट में देख रहे होंगे एजेंसी रिप्रेजेंटेटिव। तो ये एजेंसी रिप्रेजेंटेटिव का जो ऑप्शन दिया गया है वो इसमें इसलिए दिया गया है कि जो संस्थाएँ इस अभियान से जुड़ेंगी, जैसे कि एनजीओ या फिर जो हमने कल के अपडेट में आप सभी को बताया जो एसोसिएशन है, वो सभी लोग इस एजेंसी रिप्रेजेंटेटिव पे अपना रजिस्ट्रेशन कराएंगे। और रजिस्ट्रेशन कराने के बाद वो अपने स्तर से जो जीरो से लेकर छः वर्ष के बच्चे हैं उनका वो लोग अपने स्तर से बच्चों का हाइट और वेट जांचेंगे और उनका वहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराएंगे। तो आप आंगनबाड़ी वर्कर हैं तो यहाँ पे आंगनबाड़ी वर्कर पे क्लिक कर देंगे तो आपका जो लॉगिन रहेगा वो जैसे आप लोग काम करते हैं वैसे आपका लॉगिन खुलेगा। खुलने के बाद सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पे जो ये अपडेट है वो इलेवन का अपडेट यहाँ पे आ चुका है। नीचे आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे जो नया वाला वर्जन है वो इलेवन वर्जन आ चुका है। तो आप लोग जल्दी से इस पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लीजिए। ओपन होने के बाद यहाँ पे आप लोग के मन में सवाल उठ रहे होंगे कि किन बच्चों का हम लोग का हाइट और वेट आठ जनवरी से चौदह जनवरी तक डालना है। तो आपको मैं बता दूं कि अगर आप लोग हर महीने बच्चों का हाइट और वेट डालते हैं तो आपको वो तो डालना ही है, लेकिन आठ जनवरी से लेके चौदह जनवरी के बीच आपको फिर से सभी बच्चों का हाइट और वेट मापना है। मापने के बाद इस पोषण ट्रैकर ऐप में डालना है। डालने के बाद उनका जो हेल्थ स्टेटस दिखाएगा, जैसे कि नॉर्मल किसी बच्चे का स्टेटस दिखाता है तो उस बच्चे का जो माता-पिता का मोबाइल नंबर हम लोगों ने पोषण ट्रैकर ऐप में अपडेट किया है तो उस लाभार्थी के मोबाइल पर उस एक लिंक भेजा जाएगा, जिस लिंक के तहत अगर बच्चा नॉर्मल है तो उसका सर्टिफिकेट वो लोग डाउनलोड कर सकते हैं। सिर्फ नॉर्मल बच्चे का ही सर्टिफि-, सर्टिफिकेट डाउनलोड होगा, बाकी स्टंटेड वेस्टेड जो इस प्रकार से बच्चे का हाइट, हाइट वेट दिखाता है तो उनका सर्टिफिकेट डाउनलोड नहीं होगा। जैसे कि आपको क्या करना है कि बेनिफिशरी वाले कैटेगरी को ओपन कर लेना है, तो आपका जो बेनिफिशरी जितने भी हैं वो इस प्रकार से खुलेंगे। इसमें थोड़ा सा समय भी लग सकता है। जैसे कि इस पोषण ट्रैकर ऐप पर अभी वर्क चल रहा है तो थोड़ा आपका पोषण ट्रैकर ऐप स्लो भी चल सकता है। तो थोड़ा देर के बाद आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो इस प्रकार से सभी लाभार्थी दिखाई देने लगेंगे। तो आप लोगों को क्या करना है कि जो बच्चे हैं उनका अभी आ, कुछ नहीं करना है। आठ तारीख से लेकर चौदह तारीख के बीच में जो भी बच्चे हैं उनका हाइट और वेट जैसे डालते थे वैसे ही डालना है। हाइट और वेट मेजरमेंट करके डालना है ताकि उनका जो हेल्थ स्टेटस है उसका पता लगाया जा सके कि कितने बच्चे स्टंटेड हैं, कितने बच्चे नॉर्मल हैं। इस प्रकार से आप सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं को ऐसे काम करना है। और देखिए, एक बात मैं और क्लियर कर देना चाहता हूँ कि अगर आपके पोषक क्षेत्र के अलावा कोई भी बच्चे जीरो से छः वर्ष के हैं तो उनका भी आप सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं को इस पोषण ट्रैकर ऐप में उनका नाम और उनके माता पिता का नाम आप लोगों को जोड़ना होगा। देखिए कैसे जोड़ना होगा। जैसे कि ये जो कैटेगरी आप लोग देख रहे हैं, इन्हीं कैटेगरी में अलग से उनका एक मॉड्यूल जोड़ा जाएगा, जिस मॉड्यूल में जो आपके पोषक क्षेत्र के बच्चे नहीं हैं उन बच्चों का आप लोग उनका डिटेल्स भर के उनका रजिस्ट्रेशन करना होगा। सिर्फ उनका रजिस्ट्रेशन ही करना है, जो हाइट और वेट डालना है। इस प्रकार से आप लोगों को एक अलग मॉडल मॉड्यूल जोड़ा जाएगा। तो आप लोगों को इसमें चिंता नहीं करना है कि वो हमारे पोषक क्षेत्र के नहीं है तो हम उनका नहीं करेंगे। तो उनके लिए अलग से एक मॉड्यूल जोड़ा जाएगा जिसमें उनको अलग से उनका हाइट और वेट नाप के उनको अलग से उसका मेजरमेंट किया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। और भी कोई नई अपडेट आती है पोषण ट्रैकर ऐप में तो उसकी भी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। तो आप सभी का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का कोई भी कमेंट हो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं उनका रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूंगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।